प्रेरक कहानी चार दान की महिमा भगवान बुद्ध का जब पाटली पुत्र में शुभागमन हुआ, तो हर व्यक्ति अपनी अपनी सामपत्तिक स्थिती के अनुसार उन्हें उपहार देने की योजना बनाने लगा। राजा बिम्बिसार ने भी कीमती हीरे, मोती और रत्न उन्हें पेश किये। बुद्ध देव ने सबको एक हाथ से सहर्ष स्वीकार किया। इसके बाद मंत्रियों, सेठों, साहुकारों ने अपने अपने उपहार उन्हें अर्पित किये और बुद्ध देव ने उन सबको एक हाथ से स्वीकार कर लिया। इतने में एक बुर्या लाठी टेकते वहां आई। बुद्ध देव को प्रणाम कर वह बोली, भगवन, जिस समय आपके आने का समाचार मुझे मिला, उस समय मैं यह अनार खा रही थी। मेरे पास कोई दूसरी चीज ना होने के कारण, मैं इस अधकाय फल को ही ले आई यदि आप मेरी इस तुच भेंट स्वीकार करें, तो मैं अहो भाग्य समझूंगी। भगवान बुद्ध ने दोनों हाथ सामने कर वह फल ग्रहन किया। राजा बिम्बिसार ने जब यह देखा तो उन्होंने बुद्ध देव से कहा, भगवन, क्षमा करें। एक प्रश्न देव मुसकराए और बोले, राजन, आप सबने अवश्य बहुमूल्य उपहार दिये हैं, किन्तु यह सब आपकी संपत्ति का दसवा हिस्सा भी नहीं है। आपने यह दान दीनों और गरीबों की भलाई के लिए नहीं किया है, इसलिए आपका यह दान सात्विक दान की श् किरदय से दोनों हाथों से स्वीकार किया है।